क्या हम पाँच इंच का ब्रिक वाल में वाल एंड कमोड का पॉइंट कर सकते हैं? इसका जवाब है हाँ, लेकिन कौन सा ब्रिक? जो रेड ब्रिक है। ब्लॉक ब्रिक में करने का चांसेस बहुत कम है। यहाँ आप देख लीजिए रेड ब्रिक है और ये पाँच इंच का ब्रिक वाल है, लेकिन रुकिए, इसमें जो वाल हैंग कमोड है वो बिल्कुल अलग है। वाल हैंग कमोड तो दिखाऊंगा। यहाँ जो आप देख रहे हो थोड़ा सा कंसील्ड बड़ा कटा है। ये जो आप पाइप देख रहे हो ये हेल्थ पोसेट का पॉइंट है जो कैंसिल होके अलग जगह में जाएगा। जब होगा फिर दिखाऊंगा आप लोगों को। अभी चलते हैं थोड़ा सा अलग वाल हैंग कमोड में। अब ये वाल हैंग कमोड अलग कैसा होगा, मतलब इसका जो मेजरमेंट है ना दोस्तों, ये थोड़ा सा आपको अलग सिस्टम से लेना पड़ेगा। डायरेक्टली आप नीचे से मेजरमेंट नहीं ले सकते। जैसे कि यहाँ पर देख लीजिए, इसका जो पी ट्रैप है जिसमें पानी जमा हुआ रहता है वो जो है आपका टॉयलेट का लेवल से थोड़ा ऊंचा है। तो अभी वहाँ से मेजरमेंट लूँगा। वहाँ से मेजरमेंट लूँगा कैसे, आपका टॉप लेवल तक यही चीज़ है। और इसका जो आपको फिटिंग का भी तरीका बहुत आसानी से समझ में आएगा। ये पी ट्रैप इतना ऊंचा किस तरीके से आपको मेजरमेंट लेना है और फिटिंग करना है। तो चलिए इसे हम पहले रखते हैं दीवार में, जहां क्लीन कर लिया हूं और नीचे का जो फ्लोर है टाइल्स लग चुका है, बिल्कुल लेवल है। अब हम लेंगे बबल लेवल, जो ये काफ़ी ज़रूरत है अगर वॉल हैंग कमोड इस तरीका का आता है। अब इसे हम लेबल करेंगे और यही बहुत आसान तरीका है जो आप कोई भी इस तरीके से फिटिंग करेंगे गड़बड़ नहीं होगा। यहाँ लेवल चेक किया, करेक्ट है। अब लेवल चेक करने के बाद हम इसमें लगाएंगे पाइप। क्यों? क्योंकि जो इसका इनलेट आउटलेट पॉइंट है चार इंच का, वो काफ़ी अंदर है। ये अगर नहीं लगाऊंगा और डायरेक्ट इसका मेजरमेंट लूँगा यहाँ पर, तो ये मेजरमेंट करेक्ट नहीं ले पाऊँगा, इसलिए मैं यहाँ पाइप लगा रहा हूँ। यहाँ आप छोटा सा भी टुकड़ा पाइप लगा सकते हो। मेरे पास लंबा पाइप है, लगाया और यहाँ पर भी पाइप को स्ट्रेट रखा, देखा, ताकि ऊंचा नीचा ना हो, नहीं तो मेजरमेंट में और भी ज़्यादा प्रॉब्लम होगा। आप आते हैं मेजरमेंट। मेजरमेंट में डायरेक्टली नीचे आपका फ्लोर लेवल होना चाहिए और ऊपर टॉप लीजिए या फिर नीचे लीजिए। जैसे कि यहाँ मेरा हो रहा है नीचे 110 mm। हम ऊपर का जाने देते हैं क्योंकि कोई भी एक टॉप लेंगे आपका चलेगा। तो मैं नीचे का टॉप लिया 110 mm। अब मैं इस तरीके से यहाँ लेवल किया। अब यहाँ मैं नीचे से मेजरमेंट करूँगा जहाँ टाइल्स लेवल से। आप देख लीजिए यहाँ जो है मेरा तीन सौ साठ एम एम टॉप हो रहा है। अब समझ में आ गया जो टॉयलेट का height है वो तीन सौ साठ एम एम। तो मुझे रखना है 16 इंच से हल्का सा ज़्यादा, मतलब सवा सोलह इंच। तो मैं रखूँगा 410 एम एम में, मतलब मुझे 50 एम एम एक्स्ट्रा लेना पड़ेगा। अब यहाँ पर जो 110 एम एम है, ये 110 एम एम से मुझे 50 एम एम यहाँ पर भी एक्स्ट्रा लेना पड़ेगा, मतलब 160 एम एम तक नीचे का टॉप लेवल होना चाहिए। तो उससे पहले आप वीडियो को जरूर लाइक कर दीजिए, अभी तक नहीं किए हो तो बहुत ही दुख की बात है, और चैनल को सब्सक्राइब अभी तक नहीं किए हो तो, तो सब्सक्राइब करके घंटे दबा लीजिए। अब ये जो वाइसर है ना दोस्तों, इसे निकाल लेना पड़ेगा। निकाल के सिंपल है, यहाँ टाइल्स का लेवल से आपको 110 mm और 50 mm, 160 एम आपका नीचे का टॉप में मार्किंग ले लेना है। मार्किंग लेने के बाद आपको पाइप का मेजरमेंट ले लेना है। जहाँ से ढुक रहा है वहाँ से लेकर आपको ऐसे मेजरमेंट ले लेना है। अगर हो सके तो थोड़ा बड़ा ले लीजिएगा, छोटा मत लीजिएगा, क्योंकि आप दोबारा कटिंग करके छोटा कर सकते हो। किस तरीके से चलिए दिखाते हैं। यहाँ मैं कटिंग किया, हो सके मेरा ये बड़ा भी हो सकता है हल्का सा, क्योंकि मैं हाथ में चांसेस रखता हूँ ताकि पाइप वेस्टेज ना जाए। अब इसे मैं दीवार में घिसाई कर लेता हूँ, क्योंकि ये जो है मेरा वाइसर में जब जाएगा वाइसर कटिंग नहीं होगा। अब इसे हम लूच लगाते हैं वाइसर के बिना। अब एल्बो लगाने के बाद इसका हम मेजरमेंट करते हैं ये एक सौ साठ एम एम है कि नहीं। इस तरीके से एक सौ साठ एम एम अगर होता है तो करेक्ट है। अगर इससे ज़्यादा height हो गया, जितना एम एम height होता है उतना आपको कट कर देना है। तो ये मेरा एक सौ साठ एम एम करेक्ट है। अब हम दिखाते हैं आपको, इसमें पाइप लगाए, इसमें आ जा रहा है तो हम एल्बो में पाइप लगा के वॉलिंग कमोड इसमें लगाते हैं, क्योंकि आपको height दिखाना ज़रूरी है। इसे हम परफेक्ट लेवल करेंगे और आपको दिखाएंगे और height भी दिखाएंगे, ठीक है। अगर वॉल हैंग कमोड लेकर आप काम करते हो तो आप क्लाइंट जो बोलते हैं जितना height में, वो height आप परफेक्ट रख सकते हो। हालांकि इस तरीके से आप अंदाजी से भी फिटिंग कर सकते हो, लेकिन उसमें आप अगर साढ़े सोलह या सत्रह इंच रखेंगे तो आपका आधा इंच अप डाउन हो सकता है कमोड के हिसाब से। तो यहाँ जो है मेरा देख लीजिए आप पूरा 410 एम एम height हो रहा है। तो यहाँ पर मेरा परफेक्ट तो ये हो चुका है। अब इसे हम लुब्रिकन देकर पूरा अच्छे तरीके से फिटिंग कर देंगे। और यहाँ एक चीज़ का ध्यान दीजिएगा, जो बताया हूँ, वॉल हैंग कमोड अगर आपके पास रहता है तो काफ़ी अच्छा है, बाकी नहीं तो आप वॉल हैंग कमोड का नीचे से वैसे ही जितना ये मेजरमेंट है इसके हिसाब से आप आइडिया से कर लीजिएगा। लास्ट में मैं आपको बता दूंगा, अगर आप सत्रह इंच रखना चाहते हो तो नीचे से टॉप कितना रखना है, या फिर साढ़े सोलह इंच रखना चाहते हो तो नीचे से टॉप कितना रखना पड़ेगा। आइडिया ये वीडियो देखकर ही आप लगा सकते हो अगर आप पूरा वीडियो देख रहे हो।
आप करेंगे।
सबसे अलग तरीके से मेट्रोफोल का मेजरमेंट। सबसे पहले चार इंच का पाइप मैं यहाँ पर लगाता हूँ। अब मैं डेढ़ इंच का एल्बो लूँगा, यहाँ पर अंदर डालकर देखूंगा ढीला है कि टाइट है, तो बिल्कुल इजीली जा रहा है। अब हम क्या करेंगे, यहाँ पर ऐसे पाइप के ऊपर टॉप में टेप बैठाएंगे और सेंटर भी ले सकते हो। यहाँ पर आप मैं लूँगा नीचे से दो इंच, मतलब मेरा नीचे से जो एल्बो है वो दो इंच गैप होना चाहिए। ओके, तो हम यहाँ क्या करेंगे, इस एल्बो का टॉप से, ओके, टॉप से बैठाना है, इधर जिधर मैं बैठा रहा हूँ देख लीजिए, इधर से आप बैठाएंगे, डायरेक्टली मेजरमेंट ले सकते हो, जितना आपका अंदर पाइप जाएगा उधर से उतना आप मेजरमेंट कर लीजिए। ये है सबसे आसान मेजरमेंट। अब जितना भी हो रहा है आपको सिंपल क्या करना है, पहले एल्बो जो है पाइप में फिटिंग कर लेना है। मैं इस तरीके से अक्सर मेजरमेंट करता हूँ और कभी अप डाउन नहीं होता। अब पाइप में फिटिंग कर लिया हूँ एल्बो। अब दो इंच जो है मुझे इधर पहले छोड़ देना है, कि इधर एल्बो का नीचे से दो इंच इस तरीके से छोड़ा और यहाँ मेरा जितना मेजरमेंट हो रहा था पकड़ूंगा और डायरेक्टली जितना एमएम हो रहा था कोई माइनस नहीं, यहाँ एल्बो के पास जो है मेरा दो इंच माइनस कर दिया हूँ नीचे और यहाँ जितना एमएम हुआ मैं उतना कटिंग कर लूँगा।
चाहे कोई भी पाइप काटो, पाइप काटने के बाद उसे क्लीन ज़रूर करिएगा। ये यूपीवीसी का मकसद है या फिर पीवीसी, सीपीवीसी कोई भी प्लास्टिक पाइप में। अब हम डायरेक्टली इसे फिटिंग करते हैं और आपको दिखाते हैं कोमोड फिटिंग कर कर। ओके, यहाँ हम आपको कोमोड इसलिए फिटिंग करके दिखा रहे हैं, मेजरमेंट भी दिखाऊंगा, सब्र करिए। पहले हम खुद मेजरमेंट करके चेक कर लेते हैं, क्योंकि सॉल्यूशन फिक्स हो जाएगा तो मज़ा नहीं आएगा काम में। अब जो है देख लीजिए कॉमोड फिटिंग किया और आ रहा है कि नहीं, बस मैं ये चेक कर रहा हूँ अपनी तरफ से लेवल करके एडजस्ट करके। कॉमोड रहेगा एक, आप ऐसे फिटिंग कर लेंगे, अगर दस लगता है सेम तो सिंपल ही है आपका, आपको और कॉमोड लेके घूमने का ज़रूरत नहीं है। पहला एक जो है आप अगर सेम टॉयलेट लगता है, ओके, तो ये हो चुका है मेरा करेक्ट। अब हम इसे जाम कर लेते हैं और आखिरी जानकारी बता देते हैं। तो यहाँ हो चुका है जाम। ये जो मैं कंसील बड़ा काटा था देख लीजिए, पाइप इस तरीके से आया है। वहाँ जो पहला जो पाइप था इस साइड वो कैंसिल हो चुका है, क्योंकि वहाँ पर हेल्थ पोसेट का ड्रिल होगा तो पाइप ड्रिल हो जाएगा, इसलिए ये यहाँ से नीचे आया है स्ट्रेट और एल्बो देकर घूम के वहाँ ब्रास एल्बो हो चुका है, जिसका height जो है सोलह इंच है। ओके, अब आप चलिए मेजरमेंट करके आपको दिखाते हैं। ये दो इंच से हल्का सा मैं ज़्यादा रखा हूँ, क्यों? क्योंकि पाइप है, हल्का सा मतलब गैप रहना चाहिए नीचे से या फिर ऊपर से, चारों साइड से। तो यहाँ मैं पाइप लगा दिया। अब देख लीजिए यहाँ पर मैं पाइप लगाया हूँ, तो यहाँ का आप मेजरमेंट देख लीजिए, हल्का सा पचास एम एम होना चाहिए था ना, तो थोड़ा सा ऊपर दिख रहा होगा आपको, क्योंकि पाइप है, पाइप ऊपर जाएगा। अगर एल्बो आता तो वो पचास एम एम से हल्का सा ऊपर रहता, तो नीचे से हल्का सा गैप भी होना चाहिए, सिर्फ नीचे से नहीं, मतलब चारों साइड से हल्का सा फ्री होना चाहिए। तो क्या है, केमिकल कुछ भी सिलिकॉन लगेगा तो आज ईजी होगा। बाकी वीडियो को आपको शेयर करना है, लाइक करना है, चैनल को सब्सक्राइब करना है। तो और दोस्तों इसका और एक वीडियो लाऊंगा जिसमें आप लोगों को बहुत सारा डिटेल्स के साथ और भी अच्छे तरीके से समझाने की कोशिश करूँगा। फिर मिलने की कोशिश करूँगा आप लोगों के साथ, आप लोगों के पास किसी दूसरे टॉपिक के साथ। तब तक के लिए बाय बाय, जय हिंद।